नमस्कार दोस्तों, अमेरिका और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के दबाव के बाद आखिरकार पाकिस्तान की शहबाज शरीफ सरकार घुटनों पर आ गई है। पाकिस्तान की सरकार ने चीन से दो अरब डॉलर के लोन को एक साल के लिए रोल ओवर करने को कहा है। पाकिस्तान ने आईएमएफ को इसकी जानकारी दी है। पाकिस्तान ने सऊदी अरब से भी लोन की गुहार लगाई थी। इससे पहले अमेरिका ने पाकिस्तान को दिए चीनी कर्ज पर चिंता जताई थी और कहा था कि शहबाज शरीफ सरकार इसे रिस्ट्रक्चर करने के लिए बीजिंग से कहे। पाकिस्तानी टीवी चैनल जियो न्यूज के मुताबिक पाकिस्तान की सरकार ने चीन से अगले महीने लौटाए जाने वाले दो अरब डॉलर को रोल ओवर करने के लिए कहा है। पाकिस्तान अपने विदेशी मुद्रा भंडार को जून महीने के अंत तक 10 अरब डॉलर तक पहुंचाना चाहता है ताकि देश डिफॉल्ट होने से बच जाए। इसकी सूचना उसने आईएमएफ को दी है। यही वजह है कि शहबाज शरीफ आईएमएफ से लेकर यूएई तक से कर्ज की भीख मांग रहे हैं। चीन ने पाकिस्तान में कुल चार अरब डॉलर जमा कराए हैं और अगले कुछ महीने में उसे यह लौटाना था। पाकिस्तान पर चीन का सबसे ज्यादा विदेशी कर्ज। पाकिस्तान के एक अधिकारी ने दावा किया कि उसे चीन से दो अरब डॉलर को रोल ओवर करने के लिए आश्वासन मिला है। हालांकि चीन ने अभी तक इसका ऐलान नहीं किया है। चीन ने हाल ही में पाकिस्तान को 70 करोड़ डॉलर का ताज़ा लोन दिया है। चीन ने यह लोन ऐसे समय पर दिया है जब पाकिस्तान के ऊपर बढ़ते बीजिंग के कर्ज पर पश्चिमी देश गहरी चिंता जता चुके हैं। पाकिस्तान के कुल विदेशी कर्ज का 30 फीसदी चीन की ओर से दिया गया है। चीन का यह कर्ज 30 अरब डॉलर की भारी भरकम राशि से ज्यादा है। इससे पहले अमेरिका ने पाकिस्तान के ऊपर बढ़ते चीनी कर्ज पर गहरी चिंता जताई थी। अमेरिका के विदेश मंत्रालय के अधिकारी डोनाल्ड लू ने कहा था कि चीन कर्ज के बहाने भारत के पड़ोसी देशों पर अपनी नीतियां मानने के लिए दबाव डाल सकता है। उन्होंने कहा कि अमेरिका चीन के कर्ज में फंसे भारत के पड़ोसी देशों से बात करेगा ताकि वे चीन के दबाव में आकर कोई फैसला नहीं लें। अमेरिका के इस बयान के बाद चीन भड़क गया था और उसने पाकिस्तानी कर्ज के लिए अमेरिका समेत पश्चिमी देशों को जिम्मेदार ठहराया था। चीन पहले पाकिस्तान को कर्ज देने में आनाकानी कर रहा था, लेकिन पश्चिमी देशों के दबाव के बाद अब राजी होता दिख रहा है। दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके अपना हर एक दोस्त तक जरूर शेयर करना और अगर आप India Info चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके जरूर रोल कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में कुछ मजेदार टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।